हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम बात करेंगे जो NCL में माइनिंग सरदार के लिए रिटन टेस्ट हुआ था, तो उस पेपर पर आज हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा आप देख सकते हैं सेक्शन ए, इसमें वन टू सेवेंटी क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, इसमें पहला क्वेश्चन है कि डीजीएमएस की वैधानिक परीक्षा प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए अधिकतम प्रयास हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सेवन। इसका करेक्ट आंसर होगा सेवन। और इसके लिए आप रेगुलेशन, कोल माइंस रेगुलेशन 2019 का, 2017 का जो है उसका रेगुलेशन नंबर 19 देख सकते हैं रेफरेंस के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है कि सेकंड नंबर क्वेश्चन है, in signalling of shaft fitting what does two reps means. बोल रहा है कि जो सॉफ्ट माइंस है उसमें टू रेप्स का क्या अर्थ है। तो इसका आंसर होगा टू रेप्स का बी नंबर, नीचे करना। क्या होगा? बी नंबर का नीचे करना। ठीक है, इसके ए रेगुलेशन नंबर एट्टी, एट जीरो में आप देख सकते हैं इसको। सेकेंड नंबर है, थर्ड नंबर क्वेश्चन है, examination of haulage and travelling roadway shall be done. मतलब जो हॉलेज है और ट्रेवलिंग रोडवे है उसकी जांच कितने दिन में की जानी चाहिए। तो इसका सी नंबर का आंसर सही होगा, सी नंबर का सप्ताह में एक बार, सप्ताह में एक बार। इसके लिए आप रेगुलेशन देख सकते हैं, रेगुलेशन नंबर 99, निन्यानवे। ठीक है, नेक्स्ट है what does S M P, मतलब एस एम पी का क्या अर्थ है। तो इसका है सेफ्टी मैनेजमेंट प्लान। इसका भी सी नंबर का सही है, इसका भी सी नंबर का सही है। इसके लिए आप रेगुलेशन 104 देख सकते हैं। ठीक है, फिफ्थ नंबर है overall slope of soil dump if existing 30 metre in height shall be. तो इसका भी आंसर सी है, not, not existing. अधिकतम वन ऊर्ध्वाधर से 1.5 क्षैतिज तक होगा। सी नंबर का इसका आंसर है, सही है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, every part of my every part of a mine shall be provide with at least. मतलब बोल रहा है कि कोई भी माइंस हो उसमें कितना प्रदान किया जाना चाहिए आने जाने का रास्ता जो है, तो इसका डी नंबर का सही है, इसका डी नंबर का सही है, निकास के दो साधन, निकास के दो साधन। और इसके लिए आप रेगुलेशन नंबर एक सौ इकहत्तर सॉरी सेवेंटी वन देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है सेवन नंबर क्वेश्चन है, any excavation made or being made in a mine for search or obtaining coal is called. बोल रहा है कि कोई भी कोयला प्राप्त करने के लिए या खोज करने के लिए जो <coughs> माइनिंग किया जाता है उसको क्या बोलेंगे। इसका भी आंसर है डी नंबर का आंसर होगा, अन्वेषण बोलते हैं, एक्सप्लोरेशन बोलते हैं इंग्लिश में। एट नंबर क्वेश्चन है, in which form notice of opening shall be submitted by owner, agent और manager to DGMS as per latest DGMS circular. बोल रहा है कि डीजीएमएस सर्कुलर के अनुसार किसी माइंस का मालिक, एजेंट है, मैनेजर जो है वो माइंस को खोलने की सूचना किस फॉर्म में देगा। तो इसका आंसर है फॉर्म वन ए। इसका आंसर है form one A, form one A. तो इसके लिए आप रेगुलेशन यदि आप 2019 में लिए हैं, 19 के बाद वाला रेगुलेशन, रेगुलेशन जो है न्यू अपडेट जो आया है तो उसमें डीजीएमएस सर्कुलर लास्ट में दिया हुआ है, तो उसमें आप देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, up to what diameter of drill hole a drill machine comes under H E M M. बोल रहा है कि ड्रिल मशीन का क्या डायमीटर होना चाहिए कि वह एच ई एम एम में आ जाए। तो इसका आंसर है A number, more than, more than fifty M M. इसका आंसर है मोर देन फिफ्टी एम एम। इसके लिए आप रेगुलेशन देख सकते हैं जो परिभाषा दिया हुआ है दो नंबर में, ठीक है, जनरल डिफिनीशन। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन नंबर जो क्वेश्चन है इसका, what does C M M, मतलब सी एम एम का क्या अर्थ है। तो इसका भी आंसर होगा कोल माइन मेथेन। इसका क्या अर्थ होगा, coal mine methane, C number का सही है। इसके लिए आप रेगुलेशन टू देख सकते हैं, दो नंबर रेगुलेशन। और इस इलेवन नंबर क्वेश्चन है, winding engine and its condition of internal parts shall be examined by a competent person at least. बोला है जो वाइंडिंग इंजन है उसके आंतरिक भाग इंटरनल पार्ट की जांच न्यूनतम कितने दिन में किया जाना चाहिए? तो इसका आंसर है डी नंबर, वर्ष में एक बार। इसके लिए आप रेफरेंस में रेगुलेशन देख सकते हैं, 88, रेगुलेशन नंबर 88 देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 12 number, at what interval manholes shall be provided when haulage roadway gradient is less than 1 in 6। बोल रहा है कि मैन होल कितना दूरी में प्रदान किया जाना चाहिए, कितना दूरी में होना चाहिए यदि जो ट्रेवलिंग रोडवे है उसका ढलान 1 इन 6 के से कम है। तो इसका आंसर है सी नंबर का, अधिकतम 20 मीटर हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, अधिकतम 20 मीटर, सी नंबर। ये रेगुलेशन नंबर दिया है 92 में। 30 नंबर क्वेश्चन है what does SCAMP stand for, मतलब स्कैम्प का क्या मतलब है? तो strata control and monitoring plan, strata control and monitoring plan, B number का सही है इसका, इसका बी नंबर का सही है, ठीक है। और इसका नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है inflammable gas shall demand to be found by methane detector S zero point five percent or more for mine having. तो इसका आंसर है 2 डिग्री की गैस सीम, ए नंबर का इसका आंसर सही होगा। और ये दिया है रेगुलेशन नंबर एक सौ छाछठ, ठीक है, रेगुलेशन नंबर एक सौ छाछठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है 15 number, at what percentage of inflammable gas electrical energy shall be cut off from all cable and apparatus in any ventilation district. तो इसका आंसर होगा डी नंबर का 1.25% से अधिक मिलने पर किसी भी डिस्ट्रिक्ट वेंटिलेशन डिस्ट्रिक्ट की इलेक्ट्रिसिटी काट दी जाएगी। ये रेगुलेशन नंबर 169 में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है clearance between drill dia and dia of cartridge of explosive shall be at least, मतलब जो ड्रिल होल है और जो कार्ट्रिज बनाया हुआ है उन दोनों के बीच का गैप कितना होना चाहिए? तो इसका आंसर है 0.3 सेंटीमीटर होना चाहिए। ये रेगुलेशन नंबर दिया है 192 में, ये रेगुलेशन नंबर 192 में दिया हुआ है, देख सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है reclamation as per C M R 2017 means, तो इसका डी नंबर का सही होगा, रिक्लेमेशन रिक्लेमेशन द्वारा अथवा किसी अन्य माध्यम से बैक फिलिंग।
एट्टी नंबर क्वेश्चन है, velocity of air current in inflame in immediate out by ventilation connection from face in case of first, second और थर्ड डिग्री गैसीनेस शैल बी। बोला है कोई भी डिग्री की गैसी माइंस है तो उसमें लास्ट वेंटिलेशन कनेक्शन में कितना हवा प्रवाह होना चाहिए, बहना चाहिए। तो इसका आंसर है डी नंबर का सही है इसका, not less than thirty metre per minute. ठीक है, इसका आंसर है ना thirty minute thirty metre per minute. Next question है, if wet bulb temperature exist thirty point five degree in any working place then speed of air current shall be. तो इसका आंसर है डी नंबर का, not less than one metre per second. Regulation number regulation number देख सकते हैं आप लोग, इसका एक सौ तिरपन में दिया हुआ है। ठीक है, रेगुलेशन नंबर एक सौ तिरपन। और नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, in every mine where mechanical ventilator is in use the quantity of air shall be measured at least. तो इसका आंसर है सी नंबर का है। ठीक है, चौदह दिन में एक बार किया जाना चाहिए इसकी जांच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, analysis of CO from O two observe of every depleting district goaf which is not isolate shall be done at least. तो इसका आंसर है तीस दिन में एक बार किया जाना चाहिए। ठीक है, तीस दिन में एक बार किया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू नंबर का, सभी जो अनयूज्ड वर्किंग है जिन्हें सील नहीं किया गया है का निरीक्षण यानी एग्जामिनेशन एक सक्षम व्यक्ति द्वारा ज्वलनशील या विषाक्त गैसों की उपस्थिति के लिए न्यूनतम एक बार कितने दिन में किया जाना चाहिए। तो इसका डी नंबर का सही है, उपरोक्त में से कोई नहीं है, सात दिन होता है इसका। ठीक है, सात दिन में एक बार किया जाना चाहिए, लेकिन ऑप्शन में नहीं है। और third twenty three number question है, general requirement of mine plan scale having R F, यानी जो माइन प्लान बनाया जाएगा उसका रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर क्या होगा। तो इसका डी नंबर का सही है, दो हज़ार अनुपाते एक अथवा एक हज़ार अनुपाते एक, दोनों में से कोई भी हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, gradient of haul road in open cast working shall not exist, यानी ओपन कास्ट वर्किंग में जो ग्रेडियंट है हाल रोड का वो कितना होना चाहिए? तो इसका बी नंबर का सही है, बी नंबर का वन इन सिक्सटीन होना चाहिए, ठीक है, वन इन सिक्सटी होना चाहिए। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है फुल फॉर्म ऑफ पीपीई। तो पीपीई का पीपीई का फुल फॉर्म होता है personal protective equipment. D number का सही है, इसका डी नंबर का सही है। लिखा है notice of hours of work as per mine rule shall be in form, ये फॉर्म ए में भरा जाएगा, ठीक है, फॉर्म ए में भरा जाएगा। इसके लिए आप माइंस रूल उन्नीस सौ पचपन पीछे साइड में उसमें दिया हुआ है फॉर्म, तो उसको देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है welfare officer appointment is done in every mine when number of person ordinary employed. बोला जो वेंटिलेशन ऑफिसर है वो कितने एम्प्लॉय पर नियुक्त किया जाना चाहिए? तो इसका आंसर है पाँच सौ या उससे अधिक ऑर्डिनरी एम्प्लॉय रहेंगे तो उसमें वेलफेयर ऑफिसर रखा जाएगा। रूल नंबर आप सेवेंटी टू देख सकते हैं। अब ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है workman's inspector is appointed for every mines as per mine rules when. तो इसका डी नंबर का सही है, पाँच सौ या उससे अधिक व्यक्ति रहेंगे तो वहाँ पे वर्कमैन इंस्पेक्टर नियुक्त किया जाएगा, रूल नंबर उनतीस क्यू। नेक्स्ट है floor space of first aid room shall be. तो इसका आंसर है डी नंबर है not less than ten square metre, not less than ten square metre, rule number forty three. अब नेक्स्ट है equipment specified in which schedule as per mines rule shall be kept in first aid room. तो इसका आंसर है बी नंबर का, द्वितीय शेड्यूल में दर्शाया जाएगा क्या क्या होना चाहिए फर्स्ट एड रूम में, रूल नंबर फोर्टी थ्री में ही दिया है। लिखा है provision of canteen as per mines rule applicable in a mine when. बोला कितना व्यक्ति होंगे माइंस में तो वहाँ पे कैंटीन की व्यवस्था की जाएगी। तो इसका आंसर है सी नंबर का, सामान्यतः यानी यदि दो सौ या दो दो सौ पचास या उससे अधिक व्यक्ति होंगे तो वहाँ पे कैंटीन की व्यवस्था की जाएगी। थर्टी टू नंबर है injury to sight और hearing is what type of injury. तो इसका आंसर है सीरियस बॉडली इंजरी। इसके लिए आप माइंस एक्ट उन्नीस सौ बावन का सेकेंड नंबर देख सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अस sorry a person as per mines act उन्नीस nineteen fifty two is said to be adult when complete. तो इसका आंसर है, इसका आंसर है ये नंबर का, ठीक है, अठारह वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है report of periodical medical examination is maintain in, maintain in, इसका भी आंसर है फॉर्म ओ में भरा जाएगा। इसका आंसर ए नंबर का सही है। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है workman inspector report is maintain, workman inspector report is maintain, report is maintain, तो इसका बी नंबर का है सही है, फॉर्म you, form you में ये मेंटेन करेगा। इस सब के लिए आप तैंतीस, चौंतीस और पैंतीस के लिए रूल देख सकते हैं, ठीक है, उनतीस नंबर में। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है thirty six number, parting left between any two seams और section in case of multi section and contiguous working shall not be. तो इसका आंसर डी नंबर का सही है, not sorry less than three metre thickness, three metre से कम थिकनेस नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसके लिए आप रेगुलेशन देख सकते हैं एक सौ अट्ठारह, ठीक है। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है in case of open cast working no working shall be made within what distance of boundary of any mine. तो इसका डी नंबर का आंसर सही है, सेवन पॉइंट फाइव मीटर। इसका दिया है रेगुलेशन नंबर, रेगुलेशन नंबर दिया है एक सौ बाईस में, ठीक है। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है open cast, mechanised open cast में जहाँ पर जलोढ़ मिट्टी और चिकनी मिट्टी है तो बेंच की ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? तो इसका आंसर है अधिकतम तीन मीटर, बी नंबर का सही है इसका, ठीक है। रेगुलेशन नंबर एक सौ छः देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है within what distance of any haulage road, tram line, rail line और haulage haul road fencing shall be provided where equipped building are situated. तो इसका सी नंबर का आंसर सही है, पंद्रह मीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है no locomotive shall be used in underground where gradient of tracks exist. तो इसका डी नंबर का आंसर सही है, one in fifteen, one in fifteen इसका आंसर सही है। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है every haulage rope which is kept shall be recapped once at least in every. तो इसका सी नंबर का सही है, यानी कोई भी हॉल रोप हॉलेज है तो उसको रिकैपिंग छः महीने में किया जाना चाहिए। रेगुलेशन नंबर नाइन्टी सिक्स में दिया हुआ है।
42 नंबर क्वेश्चन है, every travelling roadway shall be height, जो ट्रेवलिंग रोडवे है उसकी हाइट कितना होना चाहिए? तो इसका सी नंबर है कम से कम नॉट लेस देन, यानी न्यूनतम 1.8 मीटर होना चाहिए, रेगुलेशन नंबर 93 में। नेक्स्ट क्वेश्चन 43 नंबर है, automatic convertance in shaft is used, तो इसका आंसर है सी नंबर का ए, ए एंड बी दोनों होगा, ठीक है। 44 नंबर क्वेश्चन है, distance between two incline और outlet as a means of ingress और egress shall not be less than. बोला है जो इंक्लाइन हो या चाहे शाफ्ट हो उनके बीच की दूरी न्यूनतम कितनी होनी चाहिए? तो इसका आंसर है डी नंबर का 13.5 मीटर से कम नहीं होना चाहिए, रेगुलेशन नंबर दिया हुआ है इसका 71 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीरियड जो शाफ्ट इंक्लाइन या अन आउटलेट हैं उनकी जांच कम से कम कितनी दिन में होना चाहिए, कितने दिन में? तो इसका बी नंबर है सप्ताह में एक बार किया जाना चाहिए। नेक्स्ट नंबर है question, examination of all equipment material and arrangement provided for fire fighting shall be done. तो इसका आंसर है ए नंबर का वंस इन एवरी मंथ, प्रत्येक महीने में एक बार किया जाना चाहिए। नेक्स्ट नंबर है जो माइन बाउंड्री है, which colour is used to represent symbol of underground coal barrier in plan and section. तो ये ग्रीन कलर में दर्शाया जाता है, हमेशा हरा कलर में दर्शाया जाता है। नेक्स्ट नंबर है, in which of the following case place of accident not be disturb. किस केस में जो एक्सीडेंट हुआ है उसको हम डिस्टर्ब नहीं करेंगे, वहाँ पे जो भी सबूत रहेगा उसको मिटाने की कोशिश नहीं करेंगे। तो इसका सी नंबर का है फटल एंड सीरियस एक्सीडेंट जो रहेगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है nine, uh, forty nine number, man power distribution plan shall be made. तो इसका ए नंबर का सही है, during first week of every month में बनाया जाएगा। इसका अगला क्वेश्चन है, distance of relieving hole from miss fire hole shall not be shall shall at no point be. तो इसका भी ए नंबर का है, ए नंबर का सही है, 30 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए।
51 नंबर क्वेश्चन है, number of shots can be fire by a shot firer with the help of single shot exploder in case of open cast, open cast working. तो इसका बी नंबर का सही है, 60 होगा, ठीक है। सेकेंड नंबर है कि, अ, 52 नंबर क्वेश्चन है, S S R is used in open cast mines for slope monitoring whose full form is. मतलब एस एस आर का फुल फॉर्म क्या है ओपन कास्ट माइन की कंडीशन में, तो इसका बी नंबर है systematic support recorder, D number का इसका, सॉरी क्षमा चाहेंगे, इसका 52 का डी नंबर सही है, slope stability radar, slope stability radar सही है। इसका 53 नंबर क्वेश्चन है, factor of safety for haulage rope shall be, मतलब जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी है वो हॉलेज रोप का होना चाहिए मोर देन 8, तो इसका बी नंबर का सही है। नेक्स्ट बढ़ते हैं फिर 54 नंबर में, power to pro prohibit employment in certain case comes under which section of mines act 1952। तो इसका बी नंबर है, जो माइंस एक्ट का सेक्शन है उस twenty two, twenty two A के तहत किस, किसी को भी निरस्त किया जा सकता है, ठीक है। फिफ्टी फोर, फिफ्टी फाइव है, generally life of suspension gear shall be, जो सस्पेंशन गियर है उसका लाइफ कितना होना होता है, तो इसका 6 ईयर होता है। और 56 नंबर है, man riding system is to be pro-, provided if travelling distance from incline mouth और पिट बॉटम एग्जिस्ट। तो इसका है आंसर ए नंबर का आंसर सही है, 1 किलोमीटर से अधिक अथवा यात्रा कठिन हो तब किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 57 number, in which degree of mines flame और इलेक्ट्रिक वेल्डिंग और repair apparatus may be used with written order of manager. तो इसका बी नंबर का सही है, डिग्री फर्स्ट और सेकंड में मैनेजर लिखित आदेश देकर कर सकता है, ठीक है। तो इसका बी नंबर का सही है, थर्ड डिग्री के रीजनल इंस्पेक्टर से लेना पड़ता है। 58 नंबर है, height hours time weighted average concentration of airborne respirable dust in milligram per cubic metre of air sample done wholly in coal seam cell. तो इसका बी नंबर का आंसर सही है, नॉट एग्जिस्ट 3, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, 59 नंबर क्वेश्चन है, determination of percentage of inflammable gas and environmental condition shall be made in every mine and sample shall be analysis within. तो इसका आंसर है 3 डेज। ठीक है, नेक्स्ट है the upper age limit to act as manager और an official और binding engine driver in a mine has been increased from. तो इसका ए नंबर का आंसर सही है, पैंसठ से पैंसठ से सत्तर वर्ष। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फेस का अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है face means the moving front of. तो इसका आंसर है कि उपरोक्त सभी होगा। ठीक है, तो उपरोक्त सभी टिक कर देते हैं। लिखा है भूमिगत खदान के लिए बनाए गए डस्ट प्लान में रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर आरएफ कितना होना चाहिए? तो इसका आंसर है ये नंबर का न्यूनतम दो हज़ार अनुपात एक होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है sixty three, principal official on duty in mine from mining discipline is. तो इसका सी नंबर का है सीनियर मोस्ट माइन ऑफिशियल, इसका आंसर होगा। ठीक है, फिर सिक्सटी फोर नंबर है at what inclination of steep working from horizontal a person may be permitted to work secured by a safety belt और लाइफ लाइन सेफगार्ड। बोल रहा है कि जहाँ बहुत अधिक ढलान है वहाँ पर कार्य करने के लिए अनुमति दी जा सकती है, तो उसकी अधिकतम डिग्री कितना होना चाहिए? तो इसका बी नंबर है पैंतालीस डिग्री या उससे अधिक, बी नंबर का इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो वर्कमैन इंस्पेक्टर है वो अपनी रिपोर्ट किसी रजिस्टर में लिखा है तो ऑनर एजेंट और मैनेजर का कर्तव्य होगा कि वह कितने दिन पर उसमें एक्शन ले। तो पैंसठ नंबर क्वेश्चन ये कहता है, तो इसमें है पंद्रह दिन, यानी रजिस्टर में जिस डेट को किया है एंट्री उसके पंद्रह दिन के अंदर मैनेजर को एक्शन लेना पड़ेगा। सिक्सटी सिक्स नंबर है which among the following is not a notified diseases. निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सी एक अधिसूचित बीमारी नहीं है? तो इसका डी नंबर का क्वेश्चन है जिसका माइंस एक्ट रूल और किसी में जिक्र नहीं किया गया है। ठीक है, तो sixty sixty seven number question है कि calendar year as per mines act means the periodic the period of twelve month being with first day of. तो इसका आंसर है जनवरी इन एनी ईयर, यानी जनवरी किसी भी वर्ष में जनवरी से गिना जाएगा।
और सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन है, where work of same kind is carried out by two or more set of person working is different period of the day, each of such sets is called a. तो इसका है रिले, यानी जहाँ ग्रुप में काम करते हैं तो उसको रिले कहते हैं, ठीक है। सिक्सटी नाइन नंबर है कि enforced enforced absence of injured person resulting injury other than serious body injury from work for a period of 72 hours or more comes under, यानी कोई भी व्यक्ति से 72 घंटे या उससे अधिक की अवधि के लिए अनुपस्थित होता है तो वो कौन से इंजरी में आएगा? तो इसका सी नंबर है रिपोर्टेबल इंजरी, ठीक है, रिपोर्टेबल इंजरी में आएगा यह। और सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है danger zone in open cast mines kept, जो डेंजर जोन है ओपन कास्ट माइंस की स्थिति में वह कितनी दूर तक माना जाएगा? तो इसका आंसर है बी नंबर का, फायरिंग के स्थान से 500 मीटर की रेडियस में, पहले 300 मीटर था अब 500 मीटर कर दिया गया है, बी नंबर का सही है इसका। तो जो ये सेक्शन ए था, टेक्निकल पार्ट था, वो 70 नंबर क्वेश्चन तक था और यह ख़त्म होता है यहीं पर। तो हम सेक्शन बी यानी जो नॉन टेक्निकल आता है, जनरल नॉलेज से आता है, उसके लिए अलग से वीडियो नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तब तक ये बने रहिए हमारे साथ। आपका बहुत धन्यवाद। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।